नमस्कार, आप देख रहे हैं ABC INDIA, मैं Amit Bhobhia. दोस्तों, आज हम बात करेंगे finger millet की खेती के बारे में। finger millet जो है एक मोटा अनाज है और बहुत ही ज़्यादा पोषक तत्वों से भरपूर होता है। इसे हम सामान्य भाषा में रागी भी कह देते हैं, इसे हम छोटा बाजरा भी कह देते हैं। हालांकि ये बाजरे से पोषक तत्वों के मामले में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट होता है और बहुत ही अच्छा मोटा अनाज है जिसका उपयोग हम सब लोगों को करना चाहिए। हालांकि पहले लोग इसका उपयोग करते भी थे, बीच में छोड़ दिया। अब जब से हार्ट और शुगर के मरीज बढ़ने लगे हैं तो इसका उपयोग जो है फिर से होने लग गया है। अब रही बात कि इसका उपयोग हम किस चीज़ में कर सकते हैं, तो दो तरीकों से आप इसका उपयोग कर सकते हैं। आप हरे चारे के लिए भी कर सकते हैं और उसी के साथ-साथ इसके अनाज को उत्पादन करने के लिए भी कर सकते हैं। इस फसल के अंदर खास बात यह है कि 100 दिन के अंदर ये पककर तैयार हो जाती है और बहुत ही छोटे समय वाली फसल है। आपके यहाँ पर बरसात अगर थोड़ी बहुत हो जाए तो ठीक है, अगर पानी नहीं है तो ऐसा नहीं है कि आपकी फसल जो है ख़राब हो जाएगी। पानी है तो एक पानी की इसको जो है लगा दीजिए, बाकी ज़्यादा पानी की आवश्यकता इसे है नहीं। अब रही बात कि मैं आज इसकी बात कर क्यों रहा हूँ। बेसिकली हाल ही में अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने सभी राज्यसभा और लोकसभा के सभी सांसदों के साथ बैठकर भोजन किया और जिसके अंदर बाजरा और रागी इसका बहुत सा मटेरियल बनाया गया, यानी रोटी, इसकी खीर बनाई गई, डोसा बनाया गया, बहुत कुछ बनाया गया और आपने वो तस्वीरें भी देखी होंगी। क्योंकि वर्ष 2023 को बाजरे की फसल को प्रमोट करने वाला वर्ष जो है माना जा रहा है और मोटे अनाज को खासतौर पर प्रमोट सरकार करना चाहती है। तो ऐसे में जिन लोगों के यहाँ पर पानी की कमी है वो लोग जो रागी की फसल है इसकी खेती कर सकते हैं। खेती करने के दो तरीके हैं। पहला तरीका तो ये है कि आप इसकी पौध तैयार करके पौध रोपाई कर दीजिए और दूसरा तरीका है आप इसकी बिजाई कर दीजिए। बिजाई वाला तरीका है चाहे पौध रोपाई वाला तरीका है, दोनों ही अच्छे हैं। बजाई जो है वो आसान रहती है। तो आप लोग जब भी इसकी बिजाई करें तो लाइन से लाइन की दूरी 30 सेंटीमीटर और पौधे से पौधे की दूरी 8 सेंटीमीटर रखें और इसकी बुआई कर दीजिए। चारे के रूप में इस्तेमाल करना चाहते हैं तो लगभग ये जब 2 महीने की हो जाए तभी इसको काटना शुरू कर दीजिए। और अगर अनाज लेना चाहते हैं तो जब ये फूल जो है इसके भूरे होने लगे, इसकी दाना पूरा बन जाए और ये पूरी फसल सूख जाए तब आप इसे काट लीजिए, उसमें 3 महीने लगेंगे। और इसके कुछ किस्में हैं, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ। बहुत ही अच्छी खेती है। इसके अंदर खास बात यह है कि एक तो आपके ज़मीन के पोषक तत्वों को कम नहीं करती, दूसरा इससे ज़्यादा पोषक तत्वों की आवश्यकता नहीं है और बहुत ही कम बीमारियां इसके अंदर जो है लगती हैं। अगर आप इसकी कमर्शियल फार्मिंग करना चाहते हैं और चाहते हैं कि उत्पादन थोड़ा ज़्यादा हो जाए तो आप लोग जब इसे बीच में एक पानी दें तब इसके अंदर जो है 45 किलो यूरिया प्रति एकड़ जो है डाल दें, अन्यथा आपको इसमें कुछ भी डालने की आवश्यकता नहीं है। शुरुआत में खेत को दो बार अच्छे से जोतना है। अगर गोबर की खाद उस वक्त हो तो आप डाल दीजिए, अन्यथा जो है 30 किलो फास्फोरस और 20 किलो पोटास खेत के अंदर छिड़क दीजिए और खेत की अच्छे से जुताई कर दीजिए और फिर इसकी बुआई कर दीजिए। बहुत ही अच्छी फसल है। अगर आप लोग खुद के खाने के लिए भी बोना चाहते हैं तो बो सकते हैं। अब रहा समय, तो इसकी बुआई का जो सही समय है वो है मई से लेकर जुलाई के बीच का समय, तो उस ऋतु में आप जो है इसकी खेती कर सकते हैं। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और अगला वर्ष बाजरे को लेकर सरकार ने समर्पित किया है, तो उस वर्ष में बाजरे का उत्पादन आप थोड़ा ज़्यादा करें। देखते रहिए ABC INDIA.